DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
एक समय था जब बैंकों में लोग धन की एफडी कराया करते थे, लेकिन अब कोरोना संकट के बीच लोगों की जमा पूंजी पर बैंकों ने कैंची चला दी है। पिछले कुछ सालों में लगातार सेविंग अकाउंट और फिक्स्ड डिपॉजिट पर ब्याज दर में कटौती देखने को मिल रही है। कोरोना संकट की वजह से सरकारी बैंकों से लेकर निजी बैंकों ने ग्राहकों को बड़ा झटका दे दिया है। बैंकों में जमा पूंजी पर रिटर्न का ग्राफ देखकर ग्राहकों का अब एफडी से मोह भंग होने लगा है, क्योंकि अब शॉर्ट टर्म एफडी और सेविंग अकाउंट पर लगभग बराबर ब्याज मिल रही है। ऐसे में लोग या तो सेविंग अकाउंट में पैसे रख रहे हैं या फिर दूसरे निवेश के विकल्प को तलाश रहे हैं। देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक एसबीआई ने ब्याज दरों में कैंची चलाई है, जिससे ग्राहकों को झटका लगा है। बैंक फिलहाल सेविंग अकाउंट पर दो दशमलव सात फीसदी ब्याज दे रहा है, जबकि एक साल की एफडी पर पाँच दशमलव दस फीसदी ब्याज ऑफर कर रहा है। अगर आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो ये निजी बैंक सेविंग अकाउंट पर तीन फीसदी ब्याज दे रहा है, जबकि एक साल की एफडी पर पाँच दशमलव पचास फीसदी ब्याज ऑफर कर रहा है। वहीं एचडीएफसी बैंक सेविंग अकाउंट पर तीन दशमलव पच्चीस फीसदी और एक साल की एफडी पर पाँच दशमलव साठ फीसदी ब्याज दे रहा है। इसके अलावा पोस्ट ऑफिस में सेविंग अकाउंट पर चार फीसदी सालाना ब्याज मिल रहा है। हालांकि आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में एक लाख रुपए तक की डिपॉजिट पर छह फीसदी और एक लाख से एक करोड़ तक की जमा पर सात फीसदी सालाना ब्याज दर की पेशकश की जा रही है। वहीं अगर आपका निवेश लंबा है तो फिर थोड़ा रिस्क के साथ म्यूचुअल फंड में निवेश कर सकते हैं। जैसे ही देश के कोरोना संकट से बाहर निकलेगा, म्यूचुअल फंड में रिटर्न का ग्राफ तेजी से बढ़ेगा। लंबी अवधि में अच्छे फंड से बारह फीसदी तक रिटर्न संभव है। कोरोना संकट के बीच सोने ने अच्छा रिटर्न दिया है। वैसे ही जब जब आर्थिक मंदी की आहट होती है तो सोने में निवेश बेहतर विकल्प साबित होता है, इसलिए सोने में निवेश कर सकते हैं। फिजिकली सोने में निवेश से बचें, सरकारी गोल्ड ब्रांड में निवेश कर सकते हैं, जिससे निवेश सुरक्षित रहने के साथ-साथ अच्छा रिटर्न भी आपको मिल सकता है। वहीं पीपीएफ समेत कई सरकारी निवेश के विकल्प भी आपके सामने मौजूद हैं, जिसमें आपका निवेश बिल्कुल सुरक्षित रहेगा और रिटर्न भी बैंक डिपॉजिट के मुकाबले ज़्यादा मिलेगा। इसके अलावा अगर आपके घर में 10 साल से कम उम्र की लड़की है तो फिर उनके नाम पर सुकन्या समृद्धि योजना में निवेश कर सकते हैं। मोदी सरकार इस योजना पर बेहतर रिटर्न भी दे रही है। वहीं दूसरी ओर फिलहाल प्रॉपर्टी का भाव बहुत गिरा हुआ है, जिसमें निवेश एक बेहतरीन विकल्प साबित हो सकता है। उम्मीद की जा रही है कि कोरोना संकट के बाद प्रॉपर्टी में रौनक लौट सकती है, क्योंकि सरकार का फोकस इस साल रियल एस्टेट सेक्टर पर हो सकता है। और वैसे भी पिछले करीब चार सालों से प्रॉपर्टी की कीमत में उछाल देखने को नहीं मिली है, इसीलिए ये साल प्रॉपर्टी निवेशकों के लिए अहम रहने वाला है।